Veronica, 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 Vero spirit थी, जो बुरी आत्मा थी, उसने उसकी जान ले ली। आप लोग सोच भी नहीं सकते कि मेरे साथ क्या क्या हुआ था कल रात को। Hi guys, welcome back to my channel. तो आज इस वीडियो में मैं और एक haunted ritual करने वाली हूँ। वैसे टाइटल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि ये वीडियो कौन सा होने वाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि आ, मैंने रिसेंटली rihu shorts नाम के एक चैनल ओपन किया है। अगर आपने अभी तक उसको SUBSCRIBE नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप जाओ और उसको SUBSCRIBE करो, क्योंकि वहाँ पे मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस डालने वाली हूँ। और हाँ, उसमें से ना कुछ कुछ वीडियो हॉन्टेड भी होने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। गाइज, वैसे मेरी जितनी तक रिसर्च है ना, मैंने बहुत सारी जगह पे देखा कि ये जो the veronica ritual है ये बहुत ही ज़्यादा डरावनी एक रिचुअल है। और इस वेरोनिका नाम का तो एक मूवी भी आ चुकी है जहाँ पे बहुत ही डरावने डरावने सीन्स हैं और ये ना बिल्कुल ट्रू स्टोरी है। ये एक ऐसा रिचुअल है, अगर कोई भी इसको खेलता है तो the Veronica नाम का जो आत्मा है वो पूरी तरीके से, मतलब ज़िंदगी भर के लिए उस इंसान के साथ रह सकती है और उसकी ज़िंदगी पूरी तरीके से नरक बना सकती है।
पर भी हमला करता है। वेरोनिका।
तो शायद ऐसा हो सकता है कि आज जब मैं इस गेम को खेलूंगी ना, तब शायद मेरे साथ कुछ ऐसा ना हो, लेकिन बाद में मेरे साथ कुछ भी हो सकता है। I mean to से कुछ भी। तो the veronica ritual के बारे में तो मुझे एक साइट से पता चला जहाँ पे आ, कुछ ऐसे स्टोरी लिखा है, बहुत ही छोटा सा एक स्टोरी है। तो इस साइट पे ना ऐसा साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आपका दिल कमज़ोर है तो आप इस गेम को मत खेलिए। और मैं तो किसी को भी नहीं बोलूँगी कि आप इस गेम को खेल के देखो। वैसे मैं तो इस रिस्क को उठा रही हूँ, बट किसी को भी इस गेम को खेलना नहीं चाहिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा डरावना है। इस हॉन्टेड गेम का नाम है the veronica ritual. कहा जाता है कि इस गेम को मैक्सिको में इन्वेंट किया गया था, लेकिन बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि ये गेम स्पेन से ही आया है। मतलब जो वेरोनिका नाम की लड़की थी वो स्पेन में रहती थी। देखो इसमें कितना सच है और कितना झूठ ये तो मुझे बिल्कुल नहीं पता, लेकिन जैसा कि इस साइट में लिखा हुआ है मैं उसी के हिसाब से आपको बता रही हूँ। तो ये कहानी गाइस, बहुत ही ज़्यादा कुत्ते भौंक रहे हैं बाहर, I don't know. तो ये कहानी है एक टीनेज गर्ल की जिसका नाम था वेरोनिका। वो लड़की अक्सर कुछ ऐसी चीज़ें करती थी जो कि बिल्कुल भी नेचुरल नहीं है। मतलब आप समझ लो कि जादू टोना या फिर दूसरी दुनिया से कांटेक्ट करने की कोशिश करती थी ये लड़की। तो एक दिन क्या हुआ कि ये लड़की एक बहुत ही डरावना सुपर नेचुरल पावर से खेल रही थी, लाइक वीज़ा बोर्ड टाइप का कुछ था I think, जहाँ पे वो आत्माओं के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही थी।
तो उस गेम को खेलते टाइम, मतलब उस रिचुअल को करते टाइम उसने कुछ शायद ऐसा डिसरिस्पेक्ट कर दिया उस स्पिरिट को कि उस स्पिरिट ने उसकी जान ले ली, और वो भी बहुत ही बुरी तरीके से। कई दिनों तक उसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रही थी वो स्पिरिट उसके घर में। उसको अक्सर ऐसा लगता था कि उसके घर पे कोई है, किसी की काली परछाई भी दिखाई देती थी कभी कभी। ऐसे ही पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ उसके घर पे कई दिनों तक चल रही थी। तो उसको एक दिन अचानक ऐसा लगा कि हाँ, शायद उसने कुछ ऐसा बुरा कर दिया है उस स्पिरिट के साथ, मतलब डिसरिस्पेक्ट करके, जो कि उसको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए थी। तो जब भी उसको पता लगा तो उसके पास और कुछ भी चारा नहीं था, वो खुद को बचाने के लिए कुछ भी ऐसा नहीं कर पाई, और वो जो स्पिरिट थी, जो बुरी आत्मा थी, उसने उसकी जान ले ली। और तब से लेके आज तक ऐसा माना जाता है कि अगर कोई भी रात के तीन बजे या फिर रात के midnight के टाइम पे कोई भी अगर कैंडल लेके मिरर के सामने खड़े होके वेरोनिका वेरोनिका नाम को नाइन टाइम्स लेता है तो वेरोनिका उसके साथ हमेशा के लिए रह सकती है, या फिर उसके साथ कुछ भी ऐसा बुरा हो सकता है। उससे पीछा छुड़ाने के लिए वो इंसान कुछ ऐसा कर सकता है कि भी नहीं, ये भी मुझे बिल्कुल नहीं पता। सिर्फ इस साइट में ऐसा ही लिखा हुआ है। और बहुत सारे लोगों ने इस गेम को खेला भी है और उनके साथ ना बहुत बहुत ही बुरी बुरी चीज़ें हुई है। एंड गाइस, जब भी मैं इसको देख रही हूँ ना, मुझे ना बहुत ही ज़्यादा डरावना एक फील हो रहा है। और आपको बताऊँ कि बाहर ना, मतलब अभी तो जैसे कि बरसात का मौसम है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और आज पूरे दिन में फाइव टाइम्स लाइट जा चुकी है। तो अभी भी मुझे ऐसा डर लग रहा है कि अगर मैं शूट कर रही हूँ ऐसे, अगर लाइट चली गई तो मैं तो गई यहाँ से। तो इस गेम को खेलने के लिए किसी एक इंसान को ही होना है, मतलब इसको अकेला ही खेला जाता है। एंड रिक्वायरमेंट्स में ऐसा लिखा है कि एक बड़ा सा मिरर चाहिए, एक क्लॉक, वॉच या फिर टाइम देखने के लिए ऐसा कुछ भी आप अपने साथ रख सकते हो, और एक white room, a candle and matches और a lighter, optional but recommended. Okay. और सबसे जो मेन चीज़ है यहाँ पे लिखा है कि अ सेंस ऑफ रिस्पेक्ट, मतलब किसी भी तरीके से वेरोनिका को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना है। और इसको midnight में खेला जाता है, जैसे कि अभी बारह तो बज चुका है, दो बजने वाला है एंड रूम तो एकदम प्रिपेयर है। तो चलो भी इस गेम को खेलते हैं। सो गाइज, पहले तो कैंडल को जला लेते हैं क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा डर लगेगा अगर लाइट सारे ऑफ कर दूँ। और ये ना kind of Bloody Mary type का ही है क्योंकि आपको मिरर के सामने जाके ऐसा ही बोलना पड़ता है। ओ my God guys, देखो मेरे पीछे मिरर है एंड मुझे ना कितना ज़्यादा डर लग रहा है मिरर को देखते ही।
So guys, कल रात को ही मैंने the Veronica challenge किया है एंड आज जब मैं बैठ के इसको एडिट कर रही हूँ ना, आप लोग सोच भी नहीं सकते कि मेरे साथ क्या क्या हुआ था कल रात को। लास्ट जो क्लिप आपने देखा ना, इसके बाद मैंने कैमरा को ऑफ कर दिया था, फिर दूसरी बार से मैंने चालू किया ताकि जो रिचुअल है वो वो मैं पूरी तरीके से एकदम फॉलो कर सकूं। और मैंने किया भी था, जो जो भी वहाँ पे बोला गया था मैंने सब कुछ एकदम किया था और मैंने सब कुछ दिखाया भी था। लेकिन पता नहीं कैसे जब भी मैंने वेरोनिका का नाम नौ बार लिया, उसके बाद मेरा जो कैमरा है वो अचानक से बंद हो गया और मुझे लगा कि शायद बैटरी का कोई प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। जो भी है वो तो आप बाद में ही देख पाओगे। लेकिन सबसे बुरी चीज़ जो मेरे साथ हुई है अभी तक, मैं बहुत ही ज़्यादा दुख के साथ ये आपको बता रही हूँ कि वो क्लिप करप्टेड हो गई है, वो अभी नहीं चल रहा है, पता नहीं कैसे ये हुआ। लेकिन कल रात को कैमरा दूसरी बार ऑन ही नहीं हुआ। ऑलमोस्ट दस मिनट तक मैंने उसको ऑन करने की कोशिश की, लेकिन किसी भी तरीके से मेरा कैमरा जो है जिसे मैं अभी शूट कर रही हूँ ये ऑन नहीं हो रहा था। सबसे बुरी चीज जो है कि वो जो क्लिप है वो करप्टेड हो चुकी है, तो वो आप नहीं देख पाओगे अभी।
ये रहा फोल्डर जहाँ पे मैंने सारे वीडियोस को रखा हुआ है एंड ये देखो मेरी वीडियो यहाँ से स्टार्ट होती है। नंबरिंग देखो आप बस सिक्सटी सेवन और ये सिक्सटी एट, यही वो वीडियो है जहाँ पे मैंने ट्वेंटी मिनट तक बातें की है, वेरोनिका को बुलाया है। ऐसा कभी नहीं होता, जब भी मैं कोई भी शूट करती हूँ अगर बीच में कभी भी कैमरा ऑफ होता है ना तो फिर भी वो क्लिप चलता है, लेकिन आज ये क्लिप देखो बिल्कुल करप्टेड हो चुका है, ये कुछ किसी भी तरीके से नहीं चलेगा।
गाइस, आपको बिल्कुल नहीं पता कि अभी मेरे साथ क्या हुआ। जब मैं वेरोनिका वेरोनिका बोल रही थी ना, वो कैंडल को हाथ में लेके, अचानक से पता नहीं कैसे मेरा कैमरा ऑफ हो गया और वो बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रहा था। मैंने बहुत ट्राई किया, ऑलमोस्ट दस मिनट जाके अभी जाके कैमरा ऑन हुई है। मेरे कैमरा पे मेरे कैमरा पे ऐसा कुछ भी कभी भी नहीं हुआ है, पता नहीं कैसे आज हो गया। मुझे लगा कि बैटरी नहीं है, बट अभी भी बैटरी है, मैं आपको दिखाती हूँ, अदरवाइज आप लोग ट्रस्ट नहीं करोगे। मेरा पूरा फुल बैटरी है,
मेरा पूरा फुल बैटरी है, आप देख सकते हो गाइस। पता नहीं ऐसा कैसे हुआ।
लेकिन ये बहुत ही ज्यादा क्रीपी था गाइस, बहुत ही ज्यादा क्रीपी था। मेरे साथ ऐसा कभी भी नहीं हुआ है। मैंने बहुत सारे गेम खेला है लेकिन कैमरा के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। मैं बहुत सारे ऐसे वीडियोस में देखती भी हूँ कि कुछ ना कुछ कैमरा ऑन ऑफ हो जाता है या फिर ब्लर हो जाता है, पैरानॉर्मल चीजें होती है ना। My God guys, मुझे पता नहीं, बहुत ही घुटन सी लग रही है अभी, बट पता नहीं मुझे इस गेम को और खेलना चाहिए कि नहीं। फिर से लास्ट टाइम और एक बार मैं ट्राई करके देखूंगी, क्योंकि I think कि ये कुछ है बहुत ही ज्यादा डरावना कुछ हो सकता है। और अगर कुछ भी होता है, अगर काश मैं आपको दिखा पाती, मेरे पास वो मोबाइल होता ना, मैं उससे भी अगर शूट करती तो मैं आपको डायरेक्टली दिखा पाती कि हाँ देखो मेरा कैमरा ऑफ हो गया है। कभी भी नहीं हुआ है, I swear. मतलब आप लोग विश्वास ही नहीं करोगे। I know कि बहुत सारे लोग ऐसे कॉमेंट्स भी करते हैं, जो भी हो मेरे साथ तो हो रहा है वो मुझे ही पता है, ठीक है। तो अभी लाइट्स को ऑफ करके फिर से एक बार ट्राई करके। Veronica, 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 Please come Veronica. Guys अभी कुछ ऐसा फील नहीं हो रहा है। I think कि मुझे इस गेम को अभी स्टॉप करना चाहिए। मैं आपको बताती हूँ, बाय। मैंने जितनी भी हॉरर गेम्स खेली है ना, ऐसा कभी भी नहीं हुआ है कि मेरे कैमरा में ऐसा कुछ हुआ है। आपने शायद दूसरे किसी के वीडियो में आपने शायद देखा होगा कि कैमरा कभी ब्लर हो जाता है या फिर ऑफ ऑफ भी हो जाता है, और ऐसा होता है। मैंने ऐसा सुना है, सिर्फ यूट्यूब वीडियोस की मैं बात नहीं कर रही हूँ, जो लोग रियल लाइफ में पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर होते हैं ना, उनके साथ ऐसा बहुत बार हुआ है कि बैटरी ना अचानक से ऐसे डाउन हो जाता है और कैमरा ऑफ ऑफ भी हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें कुछ भी ना इत्तेफाक नहीं होता इस ज़िंदगी में। जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है कि जो भी चीज़ें हमारे साथ होती है ना, उसके पीछे कुछ ना कुछ रीजंस होती है, और ये मैं मानती भी हूँ। मैं बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करती हूँ इन इन सारी चीज़ों में, और मैं ऐसा मानती हूँ कि अगर गॉड होता है, भगवान होता है, तो घोस्ट भी होता है यार। मतलब ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई पॉजिटिव एनर्जी है तो फिर नेगेटिव एनर्जी तो होगा ही, डेफिनेटली होगी। बट आज मेरे साथ जो भी हुआ ना, वो शायद मैं किसी भी दोस्त या फिर किसी को भी बताऊंगी, और आप लोग तो वीडियो में भी देख पाओगे, बट काश मैं आपको दिखा पाती कि कैमरा ना अचानक से बंद हो गया। और मेरा जो ड्रॉयर है ना, उसमें पता नहीं कैसा एक आवाज हुई जब मैंने वेरोनिका वेरोनिका का नाम लिया। I don't know guys ये सब क्या था, बट बहुत ही ज्यादा क्रीपी, बहुत ही ज्यादा डरावना वाला रिचुअल था ये। मैं तो कभी भी कभी नहीं खेलूंगी इसको। और सबसे ज्यादा जो डरावना चीज है कि जब कोई इस गेम को खेलता है ना, वो जो आत्मा है, जो स्पिरिट है, वो हमेशा के लिए मेरे साथ रह सकती है। मतलब आप समझ सकते हो, मैं अभी भी डेंजर डेंजर से बाहर नहीं गई हूँ। शायद ऐसा हो सकता है कि आज मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन आज से दो तीन दिन बाद या फिर कल ऐसा कुछ हो भी सकता है। मुझे इतना ज्यादा डर लग रहा है आज कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं सारी रात आप लोगों से बातें करती रहूं ऐसे। और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो अभी जाके फॉलो कर लो, और मेरे नए चैनल पे जाके हाई ज़रूर लिखना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।